अगर हम हिंदू हैं तो हमको दुसाध, चमार, यादव, कुशवाहा, खट्टी क्यों कहा जाता है? अगर हम हिंदू हैं, अगर हम हिंदू हैं तो एक दलित की शादी एक ब्राह्मण से और एक राजपूत ठाकुर से क्यों नहीं होती? देश में एक दलित होना इतना बड़ा गुनाह है। क्या इस देश में दलित प्रोफेसर अपनी बात नहीं कह सकता? क्या इस देश में मुसलमान और दलित अपनी बात कहेंगे तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा? यह सवाल मैं आपके चैनल के माध्यम से इस देश के हुक्मरानों से पूछना। डॉक्टर रतन लाल एक इतिहासकार हैं, एक प्रोफेसर हैं। उन्होंने किसी चीज़ की ऐतिहासिक व्याख्या की, सब लोग अपनी अपनी व्याख्या कर रहे हैं। डॉक्टर रतन लाल ने भी एक ऐतिहासिक दृष्टि डाली, तो क्या डॉक्टर रतन लाल को आप पकड़कर जेल में डाल देंगे? क्या डॉक्टर रतन लाल को आप मारने की धमकी देंगे? चल क्या रहा है इस देश में? कोई भी वैज्ञानिक हुआ हो, कोई भी लेखक हुआ हो, कोई भी साहित्यकार हुआ हो, कोई भी पत्रकार हुआ हो, वो धारा से हटकर बात करता है। अगर धारा से हटकर बात नहीं करता होता तो इन मूर्खों के चक्कर में रहते, इन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वालों के चक्कर में रहते, तो आज भी यह पृथ्वी शेषनाग के फन पे टिकी होती।
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली विश्वविद्यालय। दिल्ली विश्वविद्यालय में अभी गर्मा गर्मी का मौसम है। जिस तरीके से तापमान गर्मी में 45 डिग्री के पार है, उसी तरीके से यहाँ पर जो छात्रों की जो टुकड़ी है वो उस, उसी तरीके से यहाँ पर मौजूद है और फोर्स जो है आप देख सकते हैं सामने किस तरीके से मौजूद है। अब मैं आपको जो है सबसे पहले यहाँ पर ले चलती हूँ दिल्ली विश्वविद्यालय। जैस, जैसा कि आप जानते हैं रतन लाल जी की जो अरेस्ट कर लिया गया उन्हें बिना वारंट के, तो उसी के साथ हमारे साथ है डॉक्टर SUDHA JI. तो अभी उन्हीं से जान लेते हैं। सर, जिस तरीके से रतन लाल, प्रोफेसर रतन लाल जी को अरेस्ट कर लिया गया है बिना वारंट के, तो एक वारंट जरूरी होता है, तो ये बिना, बिना वारंट के एक अराजकता मतलब देश में फैल रही है पूरी।
देखिए, यह सरकार ही जो काम कर रही है पूरी तरीके से अनडेमोक्रेटिक ये सरकार है। इस सरकार का न न्याय पर भरोसा है, न लोकतंत्र पर भरोसा है, न लोगों की आवाज़ पर भरोसा है, न ही जनता पर भरोसा है। यह सरकार ऐसे ही काम करती है। किसी हेल्दी डेमोक्रेसी में आप उम्मीद कर सकते हैं कि जो स्वाभाविक प्रक्रियाएं हैं वो पूरी की जाएगी, लेकिन यह जो सरकार है, यह सरकार किसी और एजेंडे पर काम कर रही है, या हम यूं कहें कि यह सरकार मनुवाद को लागू करने के लिए आरएसएस के एजेंडे पर काम कर रही है। आरएसएस का एजेंडा स्पष्ट है, दलितों को दबाओ और मुसलमानों को मारो। मुसलमानों को तो मार रहे हैं तो कोई कुछ बोल नहीं रहा है, उस तरफ से आवाज़ नहीं आ रही है, लेकिन अब ये दलितों को दबाने के बाद दलितों को मारने का भी काम शुरू कर दिया।
मेरे ऊपर मध्य प्रदेश में भी चार दिन पहले एक एफआईआर कर दिया, रतन लाल जी पे एफआईआर करके उनको तो अरेस्ट भी कर लिया। ये चल क्या रहा है देश में? इस देश के जो हुक्मरान है, इस देश के जो मनुवादी सरकार है, उनको इस बात का जवाब देना होगा, क्या इस देश में एक दलित होना इतना बड़ा गुनाह है? क्या इस देश में दलित प्रोफेसर अपनी बात नहीं कह सकता? क्या इस देश में मुसलमान और दलित अपनी बात कहेंगे तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा? यह सवाल मैं आपके चैनल के माध्यम से इस देश के हुक्मरानों से पूछना चाहता हूं। मैं इस देश के हुक्मरानों से, इस देश की सरकार से यह भी पूछना चाहता हूं, आप तो मूर्खताओं से निकले लोग हैं, आप तो व्हाट्सएप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से निकले हुए लोग हैं। क्या इस देश में एक इतिहासकार को इतिहास की व्याख्या करने का हक नहीं है? डॉक्टर रतन लाल एक इतिहासकार हैं, एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने किसी चीज़ की ऐतिहासिक व्याख्या की, सब लोग अपनी अपनी व्याख्या कर रहे हैं। डॉक्टर रतन लाल ने भी एक ऐतिहासिक दृष्टि डाली, तो क्या डॉक्टर रतन लाल को आप पकड़कर जेल में डाल देंगे? क्या डॉक्टर रतन लाल को आप मारने की धमकी देंगे? चल क्या रहा है इस देश में? पूरी दुनिया का इतिहास इस बात का गवाह है कि जब भी कोई भी वैज्ञानिक हुआ हो, कोई भी लेखक हुआ हो, कोई भी साहित्यकार हुआ हो, कोई भी पत्रकार हुआ हो, वो धारा से हटकर बात करता है। अगर धारा से हटकर बात नहीं करता होता तो इन मूर्खों के चक्कर में रहते, इन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वालों के चक्कर में रहते, तो आज भी यह पृथ्वी शेषनाग के फन पे टिकी होती। वह विज्ञान ही था जिसने साबित किया कि यह धरती किसी शेषनाग के फन पर टिकी हुई नहीं है, बल्कि यह धरती नेचर का हिस्सा है, सौर मंडल का हिस्सा है। तो सदियों से यही होता हुआ है, होता आया है। जब भी कोई नया इनोवेशन हुआ है, जब भी कोई नई बात हुई है, जब भी कोई नई खोज की गई है, उनको पागल समझा गया है, उसको समाज ने दुत्कारा है। लेकिन इस देश का दुर्भाग्य यह है कि लंपटों के साथ इस देश की सरकार भी लंपटई पे उतर आई है। इस सरकार की जो साजिश है, हम लोग उसके खिलाफ हैं। डॉक्टर रतन लाल जी की गिरफ्तारी पूरी तरह से असंवैधानिक गिरफ्तारी है। अगर एक इतिहासकार से आपको ऐतराज है, एक इतिहासकार की बात से आप इत्तेफाक नहीं रखते हैं, आप उनकी बात का काउंटर जवाब दीजिए, आप अखबारों में लेख लिखिए, आप टीवी चैनलों पे बहस करिए, आप किताब लिखिए। ये क्या कि जान मार देंगे? ये क्या सरकार की पुलिस गिरफ्तार करती है? क्या यही बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का देश है? क्या यह देश संविधान से चलने वाला देश लग रहा है? जिन धाराओं में गिरफ्तारी हुई है, हमारे वकील महमूद प्राचा जी बता रहे हैं, जिन धाराओं में सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है सात साल से कम सजा हो, उसमें आप गिरफ्तार नहीं कर सकते। यह कोर्ट के कोर्ट कोर्ट के भी खिलाफ जा रहा है। यह जो दिल्ली पुलिस का यह एक्शन है, यह कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का भी मामला है, उसके खिलाफ भी हम कोर्ट जा रहे हैं। यह जो पूरी लड़ाई है, हम चूंकि डॉक्टर अंबेडकर को मानने वाले लोग हैं, हम संविधान और लोकतंत्र को मानने वाले लोग हैं, हम इस लड़ाई को भी संविधान के माध्यम से लड़े, माध्यम से लड़ेंगे, लोकतांत्रिक तरीके से लड़ेंगे और बाबा साहब का जो थॉट प्रोसेस है, पूरी लड़ाई की जो प्रक्रिया है, हम उस तरीके से लड़ेंगे।
सर, जिस तरीके से भगवाधारी हैं और जो जो लोग हैं जो अंधभक्ति में लीन हैं, वो कहते हैं कि हमारी भावनाएं आहत हो जाती है धार्मिक।
भाई पहले तो ये तय करें कि हिंदू कौन है, पहले ये तय करें हिंदू भावनाएं, हिंदू भावनाएं, हिंदू कौन है। हम हिंदू हैं, अगर हम हिंदू हैं तो हमको दुसाध, चमार, यादव, कुशवाहा, खट्टी क्यों कहा जाता है? अगर हम हिंदू हैं, अगर हम हिंदू हैं तो एक दलित की शादी एक ब्राह्मण से और एक राजपूत ठाकुर से क्यों नहीं हो सकती है? जाहिर सी बात है कि इस देश में सभी हिंदू नहीं है। यह देश जातियों का बनाना डेमोक्रेसी है, यह देश जातियों का गिरोह है, यहाँ कोई धर्म नहीं है, जाति है, सिर्फ जातियाँ काम करती है। और जाति के आधार पर भेदभाव करते हुए डॉक्टर रतन लाल को गिरफ्तार किया गया है। हम लोग इस खेल को समझते हैं। 2 अप्रैल 2018 से भी बड़ा आंदोलन इस देश में खड़ा हो जाएगा अगर डॉक्टर रतन लाल को रिहा नहीं किया गया तो।
आर्टिकल 19 जो है हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी देता है, संविधान के तहत जो है हमें लिखने विचारधारा की आज़ादी देता है, मगर उसके तहत एक प्रोफेसर की अरेस्टिंग हो जाती है, उस पर क्या कहें?
ये देश असल में अब चल ही नहीं रहा है कानून से, यह देश चल रहा है मनुवाद से, यह देश चल रहा है मनुस्मृति से। मनुस्मृति से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि कैसे कोई दलित प्रोफेसर हो, हो गया, लेक्चरर हो गया, अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छा खाना खाता है, अच्छी जीवन शैली जी रहा है, अच्छे महंगे कार में घूमता है, यह बर्दाश्त नहीं हो रहा है क्योंकि ये मनुस्मृति को मानने वाले लोग हैं। इनके सामने दलितों की औकात वही है, वो खाट पर न बैठ सके। इसलिए असली पेट में उनके जो दर्द है उसकी वजह यही है।
तो तांडव इसीलिए हो रहा है कि वो एक दलित समुदाय से आते हैं।
बर्दाश्त बिल्कुल, डॉक्टर रतन लाल दलित हैं इसलिए उनको प्रताड़ित किया जा रहा है, सीधी सी बात है। और हम यह बर्दाश्त नहीं करेंगे। यह लड़ाई चाहे जितनी लंबी लड़नी पड़े, इस सरकार को बैकफुट पर आना पड़ेगा।
इसी तरीके से कितने धार्मिक मंच सजाए गए, वहां से मारने काटने की, मुस्लिम मुस्लिमों को मारने काटने की, मगर उनकी आहत नहीं हुई, मुसलमानों की भावनाएं
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो होगा नहीं ना। ये ये सरकार ही चिरकुटई पे चल रही है। यह इस सरकार के अधिकांश नेता लंपट हैं।
एफआईआर नहीं होती है।
नेता तो छोड़िए, प्रधानमंत्री जी का इतिहास ज्ञान देखते रहिए, क्या बकते रहते हैं, क्या ज्ञान देते हैं इतिहास को लेकर। जिस देश का प्रधान जिस देश का प्रधानमंत्री ही कौन सा एंटायर पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हो तो उनके मानने वाले, उनके फॉलोवर तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ही स्टूडेंट होंगे और इसी तरह की मूर्खतापूर्ण बातें, मूर्खतापूर्ण हरकत करेंगे।
वो तो संडे को मन की बात रख। यानी कि जिस तरीके से अभी प्रोफेसर की अरेस्टिंग पर और जिस तरीके से उन्होंने ट्वीट किया, जो अभद्र टिप्पणी कर रहे हैं अब जो लोग लगातार, क्या उन पर भी एफआईआर दर्ज नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल, अभी देखिए ratan lal ji के बारे में किस तरह बातें की जा रही है, किस तरह ये लोग कर रहे हैं, कमेंट पढ़िए, उन लोगों को करिए।
मारने तक की बात करी जा रही है कि अभी हाथ पैर नहीं तोड़े हैं, लटकाया नहीं है,
उनके उन, उनके उनके बेटे को धमकी दी गई है मारने की फेसबुक पे। ये चल क्या रहा है? उनसे आहत नहीं हो रहा है, उनसे कानून को खतरा नहीं हो गया, लेकिन एक दलित अपनी बात कह दे तो कानून को खतरा हो गया, देश को खतरा हो गया। इस नाटक को हम भली भांति समझते हैं।
तो ये पूरा तरीके से एक नाटक रचा जा रहा है ताकि लोग अपनी बात न रख सकें।
बिल्कुल, यह सरकार, यह सरकार, यह सरकार चेक कर रही है कि दबा के देखो डरता है कि नहीं, दबा के देखो, ये चेक कर रही है सरकार।
तो डर वाकई में है, लोगों में डर आएगा।
अगर डर होता तो हम सड़क पे नहीं होते, अगर डर होता तो हम यहाँ बोल नहीं रहे, बोल नहीं रहे होते। डरता कौन है? हम लोग किसी सावरकर माफी मांगने वाले के वारिस नहीं हैं, हम अंबेडकर और भगत सिंह को मानने वाले लोग हैं। हमारे पुरखे माफी नहीं मांगे, हमारे पुरखे फांसी पर चढ़े थे। केस मुकदमा से कौन डरता है?
तो अब अभी क्या कदम रहेंगे कि जिस तरीके से?
जो संवैधानिक लड़ाई है, जो कानून कहता है, हम अपने वकील के माध्यम से लोकतांत्रिक तरीके से, संवैधानिक तरीके से, जनता के सहयोग से हम इस लड़ाई को लड़ेंगे और इस मुहिम को राष्ट्रव्यापी बनाया जाएगा।
शुक्रिया सर। तो अभी आपने देखा जिस तरीके से डॉक्टर SUDHA JI से हमने बात की और उन्होंने बताया जिस तरीके से असंवैधानिक गिरफ्तारी की गई है ratan lal ji की, जो उन्होंने ट्वीट किया था उस पर जो है इस तरीके से अरेस्टिंग हो जाती है, मगर अभद्र टिप्पणी करने वालों पर भी क्या उस तरीके का शिकंजा कसा जाएगा?
संजीव जी।
सबसे बड़ा सवाल ये है, क्या उन पर भी इस तरीके की एफआईआर होगी, क्या उन्हें भी इस तरीके से अरेस्ट किया जाएगा? जब तक ऐसे ही देखते रहिए आप। अभी मैं मौजूद हूँ यही दिल्ली विश्वविद्यालय पर, इसी तरीके की मैं खबरें दिखाती रहूँगी। हमारे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा।